अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो पिछले दो सालों में धीरे धीरे पब्लिक मास सिनेमा की तरफ अट्रैक्ट हो गई है, जिसका क्रेडिट अक्सर लोग बाहुबली को देते हैं तो कुछ केजीएफ को इस फील्ड का चैंपियन बोलते हैं और कुछ आरआरआर पुष्पा इन सबके दीवाने हैं। खूब सारा इल्जाम लगाया हमने बॉलीवुड के सर पे, तुम अच्छी मास मूवीज काहे नहीं बनाते हो बे, जबकि हकीकत में बॉलीवुड तो बीस साल पहले ही इंडियन सिनेमा को मास का असली मतलब सिखा चुका है। याद दिलाऊं कैसे? दो हज़ार एक में रिलीज होती है गदर, हिंदुस्तान जिंदाबाद था, हिंदुस्तान जिंदाबाद है, हिंदुस्तान जिंदाबाद रहेगा। जब ये सीन बड़ी स्क्रीन पे आया था ना भैया, थिएटर स्टेडियम में बदल गया था, लोग पागल होके चिल्लाने लगे थे, इतना शोर दोबारा कभी नहीं सुना होगा। अब कुछ वैसा ही माहौल एक बार फिर से थिएटर में लौट आया है, लेकिन इस बार उसका रीजन कोई और है। द बादशाह शाहरुख खान जो चार साल बाद वापस लौटे हैं बन के पठान। FILM ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले हैं और अभी ये गिनती रुकी नहीं है, हिस्ट्री बनाने वाली है ये FILM पूरी दुनिया में। अब जरा सोचिए आप, अगर चार साल का इंतजार पब्लिक को इतना बेचैन कर सकता है तो पूरे इक्कीस बाईस साल बाद अगर कोई वापस लौट कर आए तो। सही सुना बॉस आपने, गदर वापस लौट रही है बड़ी स्क्रीन पे। FILM का सीक्वल बनने जा रहा है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है। FILM से सनी देओल का फर्स्ट लुक पोस्टर भी रिलीज किया गया है, जिसको देखकर साफ अंदाजा लग जाता है कि इस बार अलग ही लेवल का एक्शन होने वाला है। ना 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 ना, वहीं रुक जाइए, इससे पहले कि आप जल्दबाजी में बोल जाओ कि अब टाइम बदल गया है, गदर शायद इस बार पब्लिक के टेस्ट में पास नहीं होगी वगैरह वगैरह। मेरी मानो तो Gadar 2 एकदम परफेक्ट FILM है आज की ऑडियंस के लिए। पूछो कैसे? मास सिनेमा का क्रेज अलग लेवल पे पहुंच चुका है, ठीक एग्री करते हो? उसके साथ अगर आप पेट्रियाटिक वाला एंगल जोड़ दो, और तो और सबसे बड़ा फायदा सीक्वल फैक्टर। पार्ट टू जब ये किसी सुपरहिट FILM के पीछे लगता है ना तो पब्लिक बिना सोचे समझे सबसे पहले दौड़कर थिएटर पहुंच जाती है। FILM अच्छी है या बुरी वो बात की बात है। सबसे बड़ा सबूत है दृश्यम टू, रीमेक बोलो चाहे कॉपी, FILM ने तीन सौ पचास करोड़ का बिजनेस किया है वर्ल्ड वाइड, कोई मजाक नहीं है। प्लस Gadar 2 के मेकर्स हैं बहुत ही ज्यादा चालाक और वो हम सबसे चार कदम आगे की सोच रखते हैं, इसीलिए सबसे बढ़िया काम किया इन्होंने कि FILM की कास्टिंग से बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं की है, वही सारे एक्टर्स वापस बुलाए गए हैं पार्ट टू में। आप मानो ना मानो, ये हम सबके दिमाग में कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इफेक्ट जरूर डालता है। हम इजीली कनेक्ट कर पाते हैं नई FILM के साथ, वही पुराने इमोशंस और फीलिंग्स वापस लौट आते हैं पुराने एक्टर्स को देखकर। चलो आज मैं आपके सामने एक बोल्ड स्टेटमेंट देती हूँ, जब FILM रिलीज होगी ना उसके बाद लौट कर मेरी बात को दोबारा सुनना आप। The Kashmir files देखी थी, उस FILM ने बॉक्स ऑफिस को हिला दिया, अलग ही लेवल का क्रेज था उसका, पंद्रह करोड़ का बजट और कमाई तीन सौ करोड़ से ज्यादा। मानो या ना मानो Gadar 2 भी सेम पैटर्न पे चलने वाली है, उससे ज्यादा बिजनेस करेगी। जो रिलीज डेट चुनी है ना FILM के मेकर्स ने, ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस, FILM फाड़ देगी बॉस, थिएटर्स में फेस्टिवल की शुरुआत हो जाएगी। अगर सच में इसका ट्रेलर वगैरह पब्लिक में हिट हो गया तो तीन सौ करोड़ छोड़िए, FILM चार सौ पाँच सौ वाले क्लब में भी एंट्री मार सकती है। वैसे मैंने पिछले कुछ दिनों में सोशल मीडिया पे देखा है कि कई लोग Gadar 2 को पठान के अगेंस्ट खड़ा करके कोई नया एंगल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये लोग कौन है हम अच्छे से जानते हैं, अंगूर खट्टे हैं वाला बॉयकॉट गैंग।
Gadar 2 हो या पठान, दोनों फिल्में अगर बॉक्स ऑफिस पर चलती हैं तो फायदा ऑडियंस का है, वो जो अच्छा सिनेमा देखना चाहती है। पठान चल गई, बॉलीवुड के लिए बहुत जरूरी था, लेकिन उससे Gadar 2 का क्या लेना देना, आगे और भी शाहरुख खान की मूवीज आएंगी। ठीक वैसे ही Gadar 2 बॉक्स ऑफिस पे अपनी ऑडियंस बनाएगी, उसको पठान से डर नहीं लगता साहब। हम लोगों को जरूरत है अच्छी मूवीज को सपोर्ट करने की, सिंपल। बाकी किसी घटिया नैरेटिव में मत फंसिए। कंटेंट इज द किंग, ये बात याद रखना बस। तो फिर क्या बोलती पब्लिक, Gadar 2 का टाइम आएगा या फिर 20 साल काफी लंबा गैप नहीं हो गया किसी फिल्म का सीक्वल बनाने के लिए? सनी देओल मैजिक काम करेगा एक बार फिर से या वक्त बदल गया है, फिल्म चलेगी या पिटेगी, क्या लगता है जल्दी बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.